आ गए भी सारे, बैठ जाओ बैठ जाओ सारे बैठ जाओ, आंती पांती मार के बैठ जाओ, कुर्सी ले लो। अरे एक दूसरे के ऊपर मत चढ़ो भैया, आराम से भैया, सबको सबको पता चलेगी, आवाज सबको आएगी, बहुत बुलंद आवाज है तुम्हारे भाई की। बैठ जाओ आराम से सब लोग। हाँ भाई तुम भी बैठ जाओ, तुम भी, हाँ कोई पीछे नहीं खड़ा रहेगा, कम हाइट वाले आगे आ जाओ, ज्यादा हाइट वाले पीछे जाओ। चलो हाँ बहुत बढ़िया, क्या बात है, ये होती है एक अच्छी भीड़। हेलो मेरे दोस्तों, मैं Rahul Sidwan और आज हम बात करने वाले हैं top ten most complimented summer perfumes की, वो भी 2000 से कम बजट वाले। तो पहले तो यार हम हिंदुस्तान के जो कॉम्प्लीमेंट देने का सीन है लोगों का वो समझ लेते हैं। क्या है कि यहाँ पर इतनी जल्दी कॉम्प्लीमेंट्स नहीं देते हैं लोग। मैं सिर्फ इंडिया की बात नहीं कर रहा हूँ, मैं इंडिया के आसपास वाले देशों की भी बात कर रहा हूँ, चाहे वो बांग्लादेश हो या पाकिस्तान हो। आपको कॉम्प्लीमेंट इतनी जल्दी से नहीं मिलेगा। उसका एक रीजन भी है। सपोज आपको एक नई चीज ले लेते हो और उसको आप अपने दोस्तों को या किसी को दिखाते हो तो वो क्या करता है, जैसे सपोज आपने नई जीन्स ले ली और वो जीन्स आपने अपने दोस्त को दिखाई तो होगा क्या, आप पूछोगे यार ये मेरी नई जीन्स कैसी है, और वो क्या कहेगा, कह रहे यार ये काली नहीं होती नीली होती तो ज्यादा अच्छी होती, अरे यार ये इस ब्रांड की नहीं होती उस ब्रांड की होती तो ज्यादा अच्छी होती। और अगर बाई चांस वो ये बोल भी देता है कि हाँ ये ठीक है, और फिर वो पूछता है कि आपने कितने की ली, और जब आप उसका प्राइस बता दे तो कहता है इतने की, मैं तो तुम्हें सौ रुपए कम में दिलवा देता। तो यार यहाँ पे सीन थोड़ा सा अलग रहता है, ज्यादातर लोग आपको कॉम्प्लीमेंट्स नहीं देते हैं। और परफ्यूम के केस में तो मामला एकदम उलट जाता है। यहाँ पर सिर्फ कॉम्प्लीमेंट लेने वाले नहीं बल्कि देने वाले भी लोग बड़े परेशान रहते हैं, क्योंकि बाई चांस अगर आपने किसी इंसान को उसके परफ्यूम पर कॉम्प्लीमेंट दे भी दिया और फिर उससे पूछ लिया कि यार ये कौन सा परफ्यूम है, तो या तो वो अपना परफ्यूम बताएगा नहीं, कह देगा यार कि हाँ ठीक है बढ़िया है महंगे वाला, ऐसा कुछ बोल सकता है वो, या फिर अगर बता भी देगा तो सिर्फ ब्रांड का नाम बताएगा, अरमानी का परफ्यूम है, लताफा का है, है कौन सा ये या तो उसको पता भी नहीं होता या फिर वो बताना चाहता नहीं है। तो सीन कॉम्प्लीमेंट्स देने का लेने का बड़ा बुरा ही रहता है। पर फिर भी कुछ perfumes ऐसे हैं जिनको लगाने के बाद लोग मजबूर हो जाते हैं आपको कॉम्प्लीमेंट देने के लिए, और आज हम बात करने वाले हैं उन्हीं सारे perfumes की। तो पूरे दस perfumes रखे हैं यहाँ पर मैंने लिस्ट में, और साथ ही पांच ऑनरेबल मेंशंस की भी बात करूंगा मैं। ऑनरेबल मेंशन का मतलब है वो वाले perfumes जो इस लिस्ट में अपनी जगह नहीं बना पाए, बट वो इतने ज्यादा अच्छे थे कि उनको दिखाना तो बनता है। तो सबसे पहले हम ऑनरेबल मेंशन से शुरुआत करते हैं, और यहाँ पर जो पांच ऑनरेबल मेंशन है वो है, पहला तो ये है लताफा का रायद लुक्से। ये जैसे कि मैंने बताया हुआ है आपको कि बहुत अच्छा ऑफिस के लिए परफ्यूम है, सोफिस्टिकेटेड है, हाई क्लास है और अट्रैक्टिव भी लगता है। तो ये है honourable mention number one. Raed Luxe का प्राइस पंद्रह सौ से दो हजार रुपए का रहता है। दूसरे ऑनरेबल मेंशन की बात करेंगे हम, जो है अजमल का सिल्वर शेड। तो सिल्वर शेड के साथ क्या है कि ये बहुत अच्छा परफॉर्मर है, एयर में इसकी खुशबू बहुत अच्छी लगती है, क्रीड के सिल्वर माउंटेन वाटर जैसा ही ये लगता है। पर इसके साथ प्रॉब्लम यह है कि इसके अंदर बहुत स्ट्रॉन्ग मेटेलिक टोन है जो आपके खुद के सर में दर्द कर सकती है, तो इससे थोड़ा सा बचकर रहना पड़ जाता है। तो ये है honourable mention number two. Ajmal silver shade की बात करें तो एमआरपी तो इसका भी ज्यादा है, पर इसका जो प्राइस है ये पंद्रह सौ के आसपास का आपको मिल जाता है। थर्ड ऑनरेबल मेंशन है जैगुआर का एक परफ्यूम जो है Jaguar Classic Black. दोस्तों ये काफी दिनों से काफी सालों से लोगों का पसंदीदा बना हुआ है और ये काफी अच्छा लगता है। इसकी खुशबू हजारों के क्रोम लेजेंड जैसी लगती है और ये बड़ी सूदिंग और प्लेजेंट ही लगती है। और क्योंकि ये डिस्काउंट के बाद 2000 से कम में मिल जाता है, इस वजह से इसको इस लिस्ट में रखा गया है। तो ये है ऑनरेबल मेंशन नंबर थ्री।
फोर्थ ऑनरेबल मेंशन जो है ये मैंने आपको एक दो लिस्ट में दिखाया हुआ है और ये बुल्गारी एक्वामारा का क्लोन है। ये है पेंडोरा एमोरिस्ट। काफी अट्रैक्टिव खुशबू है इसकी, थोड़ी थोड़ी सी वैसी लगती है बट थोड़ी सी सिंथेटिक भी लगती है। तो ये है ऑनरेबल मेंशन नंबर फोर। एमोरिस्ट का जो बजट है ये दो हजार रुपए का है। और फिफ्थ और लास्ट ऑनरेबल मेंशन है अल्हम्रा का पोर्तो निरोली। दोस्तों क्या गजब की खुशबू, अगर सिर्फ स्मेल में देखा जाए तो मैं इसे हमेशा टेन बाई टेन मार्क्स से देता हूँ। इसकी खुशबू बड़ी प्यारी है यार। परफॉर्मेंस इसकी थोड़ी सी कम है बट शुरू के टाइम में कॉम्प्लीमेंट्स का सीन इसका बड़ा जबरदस्त है, लोग आपको नोटिस कर पाते हैं और उनसे रहा नहीं जाता है तो वो आपको कॉम्प्लीमेंट दे सकते हैं। तो ये रहा honourable mention number five. Porto Neroli की प्राइस की बात करें तो ये भी आपको लगभग पंद्रह सौ से दो हजार के बीच का मिल जाता है। अब चलते हैं दोस्तों सीधा मेन लिस्ट पर और जो टेंथ स्पॉट है वो मिला है Lattafa Qaed Al Fursan या बिल्कुल इसी खुशबू वाला एक और जबरदस्त सेंट जो है Rave Now. तो इन दोनों की खुशबू आपको बिल्कुल सेम मिलेगी, फ्रूटी है, वर्सेटाइल है, स्ट्रॉन्ग है और एयर में बहुत अच्छी लगती है। थोड़ी सी सिंथेटिक टोन इन दोनों में ही लगती है, पर अगर इन दोनों को कंपेयर किया जाए तो जो Rave Now की स्प्रेइंग क्वालिटी है वो थोड़ी ज्यादा अच्छी मिस्ट देती है, इस वजह से Rave Now मुझे ज्यादा पसंद आता है। बाकी खुशबू में ये लगभग लगभग बिल्कुल सेम ही है और इन्हें लगाने पर गर्मियों में आपको कॉम्प्लीमेंट्स मिलते हैं। इन दोनों के प्राइसेस की बात करें तो Rave Now और इसमें सौ दो सौ रुपए का ही अंतर होता है, है तो ये दोनों ही पंद्रह सौ के आसपास के ही, पर शायद Rave Now आपको सौ दो सौ रुपए महंगा मिले। नाइन स्पॉट पर चलते हैं दोस्तों, जो मिला है Armaf के लेगेसी को। तो ये जो कूल लुकिंग बोतल है इसकी, ये काफी अच्छी लगती है, पर उससे भी ज्यादा इसकी खुशबू अच्छी लगती है क्योंकि इसकी खुशबू आपको याद दिलाती है शनैल के प्लेटिनम एगोइस्ट की, और इसे लगाने पर चांसेस ऐसे रहते हैं कि आपको कॉम्प्लीमेंट्स मिले। प्लस इसकी खासियत ये है कि आप इसे ऑफिस में जरूर लगा सकते हो, ये ऑफिस में काफी अच्छा लगता है और अगर आपकी एज बीस से ज्यादा की है तो ये आप पर और ज्यादा अच्छा लगता है। थोड़ी थोड़ी सी बार्बर शॉप वाली वाइब है और ये इस जॉनरा का सबसे बेस्ट परफ्यूम ही है। परफॉर्मेंस इसकी भी काफी अच्छी है, ये लॉन्ग लास्टिंग तो बना ही रहता है, साथ ही इसकी जो शुरू के दो तीन घंटों का प्रोजेक्शन एंड सियाज है वो भी अच्छा है, जिसकी वजह से लोग आपके परफ्यूम को नोटिस कर पाते हैं और आपको कॉम्प्लीमेंट्स देते हैं। Armaf की लेगेसी का जो बजट रहता है वो दो हजार के आसपास का रहता है। चलते हैं दोस्तों एट स्पॉट पर और एट स्पॉट मिला है Lattafa Suqraat को। सुकरात यार मुझे बहुत ज्यादा पसंद है और उसका रीजन ये है कि जो इसकी खुशबू है वो अरमानी के एक्वा दी जो प्रोफोमो की याद दिलाती है और ये एक्वा दी जो प्रोफोमो का बहुत अच्छा क्लोन है। अच्छे का मतलब है सच में ये बहुत अच्छा क्लोन है और ये अपने पैसे वसूल कराता है। पंद्रह सौ से दो हजार के बीच में ये मिल जाता है और इसकी जो पूरी हंड्रेड एम एल की बोतल है ये आपके पैसे वसूल करा देती है। परफॉर्मेंस आपको एक्वा दी जो प्रोफोमो जैसी एकदम बीस्ट मोड तो नहीं मिलती, पर फिर भी इतनी मिलती है कि ये लॉन्ग लास्टिंग बने रहकर अच्छा प्रोजेक्शन एंड सियाज सर्व करता है और आपको इसे जरूर ट्राई करना चाहिए। और अगर आपको एक्वा दी जो प्रोफोमो का डीएनए पसंद है तो ये एक मस्ट फ्रेग्रेंस है। सेवन स्पॉट पर चलते हैं हम, जो कि एक्वा दी जो प्रोफोमो का तो क्लोन नहीं है बट एक्वा दी जो ओरिजिनल का क्लोन है और उसका बहुत अच्छा क्लोन है, बहुत सूदिंग क्लोन है यार, गर्मियों के लिए सबसे बेस्ट है। आप इसे किसी भी ओकेजन में लगा सकते हो, किसी भी सिचुएशन में लगा सकते हो। और ये है फ्रैंक ओलिवर का ब्लू टच। कॉलेज हो, ऑफिस हो, स्कूल हो, कैजुअली आप कहीं पे जा रहे हो या फिर दोस्तों के साथ गेड़ी क्यों ना मार रहे हो, यार ये परफ्यूम आपको हमेशा मजा दिलाता है और आपके आसपास वाले लोगों को बहुत अच्छा लगता है। इवन आप इसे डेट्स पर भी लगा सकते हो और ये आपके पार्टनर को बुरा नहीं लग सकता। परफॉर्मेंस इसकी बहुत ज्यादा अच्छी तो नहीं है बट इतनी है कि अगर आपने इसके कुछ स्प्रेज एक्स्ट्रा लगा लिए हैं तो आपको हमेशा ही अच्छा फील मिलेगा और जो लोग हैं आपके आसपास वाले वो आपके परफ्यूम को नोटिस कर पाएंगे। Franck Olivier Blue Touch के भी अगर प्राइस की बात करी जाए तो ये भी आपको लगभग दो हजार रुपए के आसपास का मिल जाता है। इसी वजह से ये रहा नंबर सेवन स्पॉट पर। नेक्स्ट हम सिक्स स्पॉट पर चलते हैं, जो कि एक काफी नोन परफ्यूम है, आप इसको पहले से ही जानते हो। अगर मैंने इस लिस्ट में इस परफ्यूम को नहीं रखा तो लोग कहेंगे कि यार इसको कैसे भूल गए आप, क्योंकि ये पसंद ही लोगों को इतना है। और ये है Nautica Voyage. तो Nautica Voyage भी डिस्काउंट के बाद आपको 2000 के आसपास का मिल जाता है और ये ऐसा परफ्यूम है जो सालों से बहुत लोगों का फेवरेट बना हुआ है। उसका रीजन यही है कि ये कभी किसी को बुरा नहीं लगता और इसकी एकदम फ्रेश अपलिफ्टिंग खुशबू है जो आपको लगाने पर मदमस्त कर देती है। साथ ही बता रहा हूँ, स्पेशली मैं गर्मियों के अंदर जो इसकी परफॉर्मेंस है वो काफी अच्छी रहती है। सर्दियों वगैरह में आप प्लीज इन Summer वाले perfumes को ना लगाए तो ज्यादा बेटर है, और इसको तो बिल्कुल भी ना लगाएं। पर अगर आपने गर्मियों में इसे लगाया है तो जितनी ज्यादा गर्मी उतनी ज्यादा इसकी परफॉर्मेंस, उतना ही ज्यादा ये प्रोजेक्ट भी होता है और उतना ही ज्यादा ये लोगों को फील भी हो पाता है। बाकी एक ट्रिक आपको हमेशा ये ध्यान रखनी है कि अगर आपको किसी परफ्यूम का ऐसा लगता है कि परफॉर्मेंस कम आ रही है आपको, या फिर आपको उतना ज्यादा अच्छा फील नहीं हो पा रहा है, वैसे तो खुद को ये गर्मियों वाली फील उतना हो नहीं पाते क्योंकि ऑल्फैक्टरी फटीग हो जाता है इनके साथ, बट अगर आपको लग रहा है कि लोगों को भी अच्छा इंप्रेशन नहीं पड़ पा रहा है तो आप क्या कर सकते हो, आप इनके कुछ स्प्रेज एक्स्ट्रा लगा सकते हो। तो कुछ स्प्रेज एक्स्ट्रा लगाओ और उसके बाद लोगों को ये पता चलेंगे। खासकर मैं उन perfumes की बात कर रहा हूँ जिनकी जैसे फ्रेग्रेंस रिव्यूअर्स होते हैं वो लोग अच्छी परफॉर्मेंस बताते हैं, उन perfumes में आप ऐसा करके देख सकते हो और आपको अच्छे रिजल्ट्स मिलेंगे। चलते हैं दोस्तों टॉप फाइव perfumes की तरफ, और जो फिफ्थ स्पॉट मिला है वो मिला है Lattafa Fakhar For Men. दोस्तों ये आपको याद दिलाता है Y S L Y E D P की, और ये Y S L Y E D P का बहुत अच्छा क्लोन है। खुद को ये बहुत सिंपल फ्रेग्रेंस लग सकती है, बट एयर में ये काफी अच्छी सोफिस्टिकेटेड हाई क्लास फ्रेग्रेंस लगती है और अट्रैक्टिव इतनी कि आप इसे अपनी डेट्स पर आराम से लगा सकते हो। साथ ही जो कॉलेज गोइंग बॉयज हैं वो भी इसे लगा सकते हैं और ऑफिस में जाने वाले जो लड़के हैं वो भी इसे लगा सकते हैं। ये सभी लोंडों पर एकदम जबरदस्त ही लगती है। प्लस क्योंकि इसकी परफॉर्मेंस अच्छी है, यानी ये लॉन्ग लास्टिंग भी है और इसका प्रोजेक्शन एंड सियाज भी काफी अच्छा है, तो आपको नोटिस और कॉम्प्लीमेंट्स भर भर के मिलते हैं। और ये हर बार की तरह इस बार भी लिस्ट में बरकरार है। एमआरपी इसकी भी थोड़ी ज्यादा रहती है, बट पंद्रह सौ से दो हजार के बीच में डिस्काउंट के बाद ये आपको आराम से मिल जाता है, तो ये आपको जरूर ट्राई करना चाहिए। फोर्थ स्पॉट पर चलते हैं एक न्यू एंट्री की तरफ, जो कि मैंने अभी तक आपको शो नहीं करा है, बट यार ये काफी अच्छा परफ्यूम है, मुझे इसने कॉम्प्लीमेंट्स दिलाए हैं। और ये है Albait Aldimashqui का Aventus. Albait Aldimashqui का क्या है कि इनकी जो बॉटल डिजाइन है वो लगभग लगभग सेम है, बस इनके पीछे स्टिकर जो है वो चेंज हो जाते हैं, जिसके भी क्लोन होते हैं उसका स्टिकर लगा देते हैं, और ये वाला जो है ये एवेंटस का क्लोन है। तो जैसा कि आपको पता है कि जो सीडी निम है या फिर जो बाकी एवेंटस के क्लोन्स है वो आपको इतने सस्ते नहीं मिलते हैं, दो हजार से कम तो वैसे भी नहीं मिलते, पर इसका ये है कि दो हजार के बजट में इसका जो प्राइस है वो दो हजार के आसपास का ही रहता है, मिल जाता है आपको दो हजार का। तो इस बजट के अंदर ये एवेंटस का एक काफी अच्छा क्लोन है जिसकी परफॉर्मेंस एकदम बीस्ट मोड ही है। तो ये लॉन्ग लास्टिंग तो रहता ही है, साथ ही प्रोजेक्शन एंड सियाज यार काफी अच्छा कई घंटों तक का बनाए रखता है। और जैसा कि मैंने बताया कि ऑल्फैक्टरी फटीग की वजह से हो सकता है कि आपको खुद को इसकी खुशबू ना आ पाए, बट आप जब किसी नए कमरे में दाखिल होंगे या किसी नए इंसान से मिलेंगे दिन में, उसको आपके सेंट का एहसास होगा और उसे पता चल जाएगा कि आपने कोई लग्जरी परफ्यूम लगाया हुआ है। और इसे लगाने पर मुझे कॉम्प्लीमेंट्स मिले हैं, इसी वजह से ये टॉप फाइव के अंदर इतनी जल्दी आ गया है। इसी की तरह हम चलेंगे थर्ड स्पॉट पर, और थर्ड स्पॉट जिसे मिला है वो भी एक न्यू एंट्री है जो है नसीम का लॉस्ट इन दी वुड्स। ये थोड़ा सा अलग परफ्यूम है, ज्यादा डेंस है, काफी यूनिक है, पर खासियत इसकी यही है कि इसे लगाने पर भर भर के कॉम्प्लीमेंट्स मिलते हैं। साथ ही जो इसकी परफॉर्मेंस है वो बीस्ट मोड है, तो ये पूरा दिन लॉन्ग लास्टिंग भी रहेगा और जबरदस्त काफी हैवी प्रोजेक्शन एंड सियाज बनाए रखेगा, जिसकी वजह से आपके अराउंड एक सेंट का बबल क्रिएट हो जाएगा और जैसे ही कोई आपके उस सेंट के बबल में आएगा उसे आपके परफ्यूम का एहसास भी होगा और वो आपको कॉम्प्लीमेंट दिए बिना रह नहीं पाएगा। बस इसके साथ ये है कि इसका जो बेस है वो अल्कोहलिक नहीं है, बल्कि इसे लगाने पर ऐसे ये थोड़ा सा व्हाइट कलर एक देता है। तो अगर आप इसे अपने कपड़ों पर लगा रहे हो तो थोड़ा सा दूर से लगाना, कहीं कुछ ऐसा ना हो कि आपके कपड़ों पर कोई स्टेन आ जाए। और जनरली भी जो परफ्यूम लगाते हैं वो कभी भी ज्यादा पास से नहीं लगाते, उसे दूर से ही लगाया जाता है ताकि परफ्यूम को लगाने पर वो थोड़ा सा फैल जाए और ज्यादा एरिया कवर करे। पर यार इस परफ्यूम ने मजा दिला दिया, इसी वजह से ये टॉप थ्री में इतनी जल्दी आ चुका है। 2000 के बॉर्डर लाइन पर ही इसका प्राइस आपको मिल जाता है। पर यार मैं सही बता रहा हूँ, इसके जो पैसे हैं वो पूरे जस्टिफाइड है और ये एक बहुत अच्छा परफ्यूम साबित हुआ है। साथ ही ये वर्सेटाइल भी काफी है, तो आप इसे गर्मियों के अलावा बाकी सीजन में भी ट्राई कर सकते हो और ये अच्छी फील भी देगा और लोग नोटिस भी करेंगे। दोस्तों अब चलते हैं सेकंड स्पॉट पर, और सेकंड स्पॉट भी पिछली बार की तरह इसी परफ्यूम ने अपना जो स्पॉट है वो बरकरार रख रखा है और ये है रसासी फतान। तो जैसा कि मैं आपको बता चुका हूं कि टेरेडी एरमेस जो कि संजू बाबा का फेवरेट परफ्यूम है, उस परफ्यूम की ये याद दिलाता है और ये सबसे सस्ते और अच्छे वेटिवर बेस्ड perfumes में से एक है। पर जनरली क्या होता है कि जो वेटिवर बेस्ड perfumes होते हैं वो थोड़े से मैच्योर होते हैं, पर इसके साथ ऐसा नहीं है, ये उतना ज्यादा मैच्योर नहीं है, यानी ये सिर्फ ज्यादा उम्र के लोगों के लिए नहीं है, बल्कि इसे कम उम्र के लड़के भी ट्राई कर सकते हैं और वो इसे अपने ऑफिस में लगा सकते हैं और बाकी भी गर्मियों की किसी भी सिचुएशन में आराम से लगाया जा सकता है। साथ ही ये स्प्रिंग में भी अच्छा लगता है और क्योंकि इसकी परफॉर्मेंस अच्छी है इस वजह से आप इसे बाकी सीजन में भी एक बार ट्राई जरूर कर सकते हो। सिट्रसेस के साथ वेटिवर का ब्लेंड एकदम जबरदस्त, जो कि मेरा पर्सनल फेवरेट है। 1500 का बजट रहता है इसका, बट इसके साथ सिर्फ एक यही प्रॉब्लम है कि जो इसकी बोतल है ये सिर्फ 50 ml की आती है, तो ये थोड़ा महंगा तो पड़ता है। पर जैसे मैंने बताया कि यार वेटिवर perfumes के लिए और इस तरीके के ब्लेंड के लिए ये पैसे कुछ भी नहीं है। ये रसासी के सबसे बेस्ट perfumes में से ही एक है और मुझे बहुत ही पसंद है, तो इसे तो अपने कलेक्शन में शामिल करना बनता है और आपको इसे लगाने पर कॉम्प्लीमेंट्स मिलते हैं। बट रसासी के केस में ये ध्यान रखना कि रसासी नकली बहुत आते हैं, तो प्लीज नकली वालों से बचकर रहना। अगर आपने नकली ले लिया है तो वो आपको कोई भी ऐसी फील नहीं दे पाएगा। अब चलते हैं दोस्तों आज के नंबर वन परफ्यूम पर। और नंबर वन जो स्पॉट है वो अभी भी इसी का ही बना हुआ है, क्योंकि ये परफ्यूम है इतना अच्छा। पंद्रह सौ का बजट है इसका और ये अपने बजट को जस्टिफाई करता है। आपको थोड़ी थोड़ी सी रसासी हवस की याद दिलाता है, बट हल्का सा अलग है, उतना ज्यादा रिफाइंड ब्रांड नहीं है, पर लगाने पर एयर में एकदम गजब का लगता है और आपको कॉम्प्लीमेंट्स दिलाता है। ये है Lattafa Najdia. तो जितने भी यंग लड़के हैं उन पर ये अच्छा लगता है और ये ऐसा परफ्यूम है कि इसे वो कॉलेज में लगा सकते हैं, अपनी डेट्स पर लगा सकते हैं, कॉलेज की पार्टीज में लगा सकते हैं, या कहीं भी कभी भी इसे आराम से लगाया जा सकता है। ये पूरी गर्मियों में आपको बहुत अच्छी फील देगा। बबल गमी फील के साथ एक्वेटिक फील इसके अंदर डाली गई है जो कि एकदम सूदिंग लगती है और सरप्राइजिंगली ये गर्ल्स को ज्यादा अच्छा लगता है, मतलब लड़कों के लगाने पर लड़कियों को ज्यादा पसंद आता है। इसके साथ जो प्रॉब्लम है वो है इसके छोटे स्प्रेयर की। तो आपको क्या करना पड़ता है, अगर ज्यादा अच्छी परफॉर्मेंस लेनी है इसे तो कुछ एक्स्ट्रा स्प्रेज लगाने पड़ते हैं, क्योंकि ये जो मिस्ट है यार, ये बड़ी छोटी निकलती है, इसका आप ट्रैवल भी देखोगे कि बहुत कम है इसके स्प्रे का ट्रैवल। तो कुछ स्प्रे एक्स्ट्रा लगा लो अगर ज्यादा परफॉर्मेंस चाहिए, पर इसकी परफॉर्मेंस ऐसी है कि ये गजब का लॉन्ग लास्टिंग रहकर आपको बहुत अच्छा प्रोजेक्शन एंड सियात सर्व करता है। इसी वजह से ये रहा आज का नंबर वन सेंट। वीडियो खत्म हो चुकी है दोस्तों, लाइक करे बिना कोई नहीं जाएगा जैसे कि मैंने पहले ही बताया हुआ है। और अगर ये कंटेंट अच्छा लगता है तो सब्सक्राइब करे बिना भी किसी ने नहीं जाना। करो करो पहले एक बार यार, कर दो कर दो, लाइक कर दो यार प्लीज। ये दबाओ बटन, ये आ, बस ये रहा, दबा दो लाइक, पैसे थोड़ी ना लगते हैं लाइक दबाने में। मिलते हैं फिर, बाय।